डीएसपी साहब की गाड़ी जब सब्जी दुकान के सामने रुकी तो सब्जी वाले ने सोचा कि आखिर हमसे ऐसी क्या गलती हो गई है जो पुलिस वाले मेरे दुकान के सामने आ गए हैं। डीएसपी साहब अपने गाड़ी का शीशा नीचे करते हैं और उसके बाद उस सब्जी वाले को बुलाते हैं। बुलाकर कहते हैं कि तुम्हारा नाम क्या है? सब्जी वाला डरते हुए, अकबकाते हुए कहता है, हुजूर मेरा नाम सलमान है। और उसके बाद डीएसपी साहब गाड़ी से नीचे उतरते हैं, सलमान को गले लगा लेते हैं और कहते हैं कि सलमान शायद तुमको याद नहीं है, 12 साल पहले जब हम स्टूडेंट हुआ करते थे तब तुम हमको कभी-कभी उधार में टमाटर, प्याज, आलू और मिर्च देते थे। आज हम डीएसपी बन गए हैं, यहां से गुजर रहे थे तो सोचे कि तुमसे मुलाकात कर लें। और सलमान जब डीएसपी साहब के गले लगता है तब जब आप वो दृश्य देखेंगे तब आपको लगेगा कि दुनिया यूं ही गोल नहीं कही जाती है, बल्कि दुनिया वाकई में गोल है। कल जो कहीं था आज वो फिर से वहीं पहुंचेगा और यही जीवन का अटल सत्य है। हम आपको पूरी कहानी बताएंगे और आप भी भाव विभोर उठो, उठेंगे, लेकिन उससे पहले नमस्कार स्वीकार करिए। मेरा नाम प्रशांत राय है और ये वीडियो अधिकारी अड्डा डॉट कॉम के द्वारा प्रायोजित है। अधिकारी अड्डा एक ऐसा ऐप है जो मात्र 999 में आपको 70वीं बीपीएससी की तैयारी करवाता है। मात्र 999 में ये लोग लाइव क्लास देते हैं, रिकॉर्डेड क्लास देते हैं। इसके अलावा 30 साल में पूछे गए 1 लाख सवाल देते हैं, 1 लाख सवाल और देते हैं जो वन लाइनर होता है, जो पीडीएफ में आपको मिलता है। आप अधिकारी अड्डा का ऐप डाउनलोड करके मात्र 999 में बीपीएससी का तैयारी कर सकते हैं। अब लौटते हैं डीएसपी साहब की कहानी पर। डीएसपी साहब का नाम है संतोष पटेल और उस सब्जी वाले का नाम है सलमान। कहानी है भोपाल की और भोपाल में ही डीएसपी साहब जब स्टूडेंट हुआ करते थे पटेल जी, तो वहीं पर पढ़ते थे। एक सब्जी वाला उनकी सहायता करता था। जब उनके पास पैसा नहीं होता था तब वो सब्जी वाला उनको पैसा देता था। जब उनके पास उधारी जब बहुत हो जाती थी तब भी सलमान डीएसपी साहब से पैसा मांगता नहीं था। और जब पटेल साहब डीएसपी बनकर ग्वालियर में तैनात हो गए तब उनको भोपाल आने का मौका मिलता है और भोपाल आकर उनको याद आता है सलमान का। वो सलमान जो उनके बुरे वक्त में उनके लिए खड़ा था, वो सलमान जो उनको उस वक्त खाने का चीज फ्री में दे रहा था एक तरीके से, जब उनके पास ना नाम था, ना शोहरत था, ना पैसा था। डीएसपी साहब जब ग्वालियर से भोपाल पहुंचे तब उन्होंने सोचा कि चलो सलमान से भेंट किया जाए और इसी क्रम में वो सलमान के उस दुकान के पास जाते हैं जहां आज से 12 साल पहले वो दुकान लगाया करता था।
खुशी की बात यह है कि सलमान का दुकान उस वक्त भी वहीं था। डीएसपी साहब की जब गाड़ी रुकी तब सलमान अकबका गया। उसको समझ नहीं आया कि आखिर पुलिस यहां पर क्यों आ गई है, उसने कोई गलती तो नहीं कर दिया है। लेकिन जब डीएसपी साहब उसको अपने पास बुलाकर नाम पूछते हैं और फिर गाड़ी से उतरकर उसको गले लगा लेते हैं, तब सलमान को याद आता है कि ये तो संतोष पटेल हैं, वो संतोष पटेल जिनको 12 साल पहले मैंने सब्जी दी थी, कभी-कभी उधारी भी दी थी। और उसके बाद वो मनोरम दृश्य उस देखने के लिए वहां पर जितने लोग मौजूद थे सारे लोग इकट्ठा हो गए। ये वीडियो YouTube पर संतोष पटेल जी ने खुद डाला है। वो वीडियो में बताते हैं कि कैसे उनका वक्त एक वक्त बहुत बुरा था, वो खाने की चीजें भी अफोर्ड नहीं कर पाते थे और उस वक्त सलमान उनको लगभग लगभग उधारी में सब्जी दे दिया करता था और उसी सलमान का सब्जी बनाकर खाते थे, तैयारी करते थे एग्जाम का। और अब जब वो डीएसपी बन गए हैं तो इसीलिए वो सलमान से मिलने आए हैं। वीडियो में डीएसपी साहब ये भी कहते हैं कि बुरे वक्त में अगर आप उस आदमी को, जिस आदमी ने आपका साथ दिया है, उसको भूल जाते हैं अच्छे वक्त आने के बाद, तब आपसे बड़ा पापी कोई नहीं है। और डीएसपी साहब ये भी कहते हैं कि आज भी कई ऐसे बच्चे हैं जो तैयारी कर रहे हैं और जिनका घर ऐसे ही कोई सब्जी वाला, कोई ठेला वाला, कोई किराना दुकान वाला चला रहा है और उन तमाम लोगों को सफल होने के बाद इन लोगों को याद रखना चाहिए। बाकी ये कहानी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मेरा नाम प्रशांत है, बहुत बहुत धन्यवाद।